देखिए, आज का टॉपिक है हमारा पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिक तंत्र, ठीक है। आज हम आपका कवर करेंगे पारिस्थितिकी और पारिस्थितिक तंत्र, ठीक है। ये आपकी कोई भी परीक्षा हो, सभी में इसमें जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उनको आप कवर करेंगे, ठीक है। उससे पहले आपने अगर Youtube Channel सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। उससे क्या होगा, आपको किसी भी नोटिफिकेशन की जानकारी मिलती रहेगी, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, पारिस्थितिकी होती क्या है। पारिस्थितिकी की अगर बात की जाए तो पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसमें जीव समुदाय तथा उनके वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अर्नेस्ट हेकल ने परिस्थिति इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग प्रयोग जो किया था आपका इकोलॉजी नाम से वर्ष अठारह सौ उनहत्तर में किया था, ठीक है। देखिए, पारिस्थितिक तंत्र शब्द सर्वप्रथम प्रयोग जी ए जी टांसले ने उन्नीस सौ पैंतीस में किया था, ठीक है। पारिस्थितिक तंत्र का सर्वप्रथम प्रयोग। देखिए, पारिस्थितिक तंत्र के घटक की बात करें तो पारिस्थितिक तंत्र के घटक होते हैं आपके, एक होता है जैविक घटक, दूसरा होता है आपका अजैविक घटक। जैविक घटक में आपके उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक आते हैं, ठीक है। अजैविक घटक की अगर बात करें तो इसमें आपके भौतिक कारक, अकार्बनिक कारक और कार्बनिक कारक आते हैं, ठीक है। देखिए, भौतिक कारक में क्या-क्या होते हैं आपके, तापमान, आर्द्रता, प्रकाश, सौर ऊर्जा, स्थलाकृति, वायुमंडलीय दाब, ठीक है। अकार्बनिक कारक की अगर बात करें तो जल, मिट्टी, खनिज, चट्टान, वायुमंडलीय गैस, ठीक है। कार्बनिक कारक की बात करें तो प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, ये आपके कार्बनिक कारक हैं पारिस्थितिक तंत्र के, ठीक है। देखिए, जैविक घटकों को तीन भागों में विभाजित किया गया है। कितने भागों में विभाजित किया गया है? तीन विभागों में, उत्पादक, उपभोक्ता और आपका आता है अपघटक, ठीक है। देखिए, उपभोक्ता क्या होता है? उपभोक्ता की बात करें तो इसके अंतर्गत आपके हरे पेड़ पौधे, कुछ खास जीवाणु एवं शैवाल आते हैं, ठीक है, जो आपका सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में सरल अजैविक पदार्थों से अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। बात करें देखिए उपभोक्ता की, तो उपभोक्ता क्या होते हैं आपके? प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता और तृतीय उपभोक्ता। देखिए, प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं चरने वाले पशु जैसे बकरी, खरगोश, टिड्डा आदि, क्या आपके प्राथमिक पशु हैं, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता हैं। द्वितीय उपभोक्ता जो है आपके शाक भक्षी अन्य प्राणियों पर निर्भर हैं, ठीक है, जैसे आपका सांप, भेड़िया आदि, ठीक है। तृतीय उपभोक्ता जो है, तृतीय उपभोक्ता वो हैं जो प्राथमिक एवं द्वितीय उपभोक्ता को अपना आहार बनाते हैं, जैसे बाज, शेर, बाघ आदि, ठीक है। देखिए, बात करें अपघटक की, तो अपघटक क्या होते हैं? अपघटक मुख्य बैक्टीरिया व कवक आते हैं, ठीक है। इसमें क्या आते हैं आपके? बैक्टीरिया और कवक आते हैं। पोषण के लिए मृत कार्बनिक पदार्थ या अपरत पर, पर निर्भर रहते हैं, ठीक है, काय पर रहते हैं? अपरत पर निर्भर रहते हैं, ठीक है, अपघटक।
देखिए अगर बात करें 10% का नियम क्या है, 10% का जो नियम है ये क्या है, देखिए ये है आपका वर्ष 1942 में लिंडेमान ने प्रतिपादित इसको किया था, ठीक है। 10% नियम में क्या होता है, सरकार शाकाहारी जंतु द्वारा उत्पादक की शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता का 10% भाग अपने आप में संचित रखना होता है, ठीक है। इसमें उसके बात करें मांसाहारी जंतु द्वारा शाकाहारी जंतु का भक्षण शाकाहारी की 10% ऊर्जा का संरक्षित होती है, ठीक है। और आगे बात करें इसमें खाद्य कड़ी में प्रति एक स्तर प्राथमिक, द्वितीय एवं तृतीय होता है, पर उपभोक्ता द्वारा केवल कितना होता है, 10% ऊर्जा जो होती है इससे संचित ऊर्जा अपने शरीर में भार में नुमांतरण, रूपांतरण होता है, ठीक है। बात करें जैव मंडल की, देखिए जैव मंडल पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रभाव केवल एक दशीय होता है, ठीक है। ऊर्जा का प्रभाव अजैविक प्रणाली में जैविक प्रणाली की दिशा में होता है, ठीक है। बात करें पिरामिड की, देखिए पिरामिड की अगर बात करें तो पारिस्थितिक तंत्र के विभिन्न स्तरों के प्रति इकाई क्षेत्र में उपस्थित जीव भार के रेखा चित्रण निरूपण को जीव भार का पिरामिड कहते हैं, ठीक है। देखिए पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड सदैव क्या होता है, सीधा होता है। जलीय पारिस्थितिक तंत्र में जैसे तालाब जीव भार का पिरामिड उल्टा होता है, ठीक है। बात करें खाद्य श्रृंखला की, देखिए खाद्य श्रृंखला इसमें क्या होता है आपका इकोसिस्टम में एक जीव से दूसरे जीव में भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण खाद्य श्रृंखला कहलाता है, ठीक है। बात करें प्रवाल भित्ति परितंत्र की, देखिए प्रवाल भित्ति परितंत्र की अगर बात करें तो इसमें आपका प्रवाल एक चूना प्रदान कैल्शियम कार्बोनेट सागरीय जीव है, ठीक है, जिसके अवशेष क्रम से स्तरीकरण से प्रबल भित्ति का निर्माण होता है, ठीक है। देखिए प्रवाल मुख्यतः क्या होते हैं, उष्णकटिबंधीय सागरों तीस उत्तरी अक्षांश से तीस दक्षिणी अक्षांश में पाए जाते हैं, ठीक है। इनके जीवित रहने के लिए 18 से 25 डिग्री तापमान उपयुक्त होता है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा प्रवाल भित्ति आपका ग्रेट बैरियर रीफ है, ठीक है। भारत में प्रवाल भित्ति की अगर बात करें तो अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह क्या है, सर्वाधिक सर्वाधिक है। कच्छ की खाड़ी का जो प्रवाल भित्ति का वो है आपका तो सबसे कम है, ठीक है। मन्नार की खाड़ी और लक्षद्वीप में आपके प्रवाल भित्ति पाए जाते हैं, ठीक है। बात करें जैव विविधता एवं उसका संरक्षण, देखिए जैव विविधता और उसका संरक्षण की अगर बात करी जाए, देखिए किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाए जाने वाले जंगली तथा पालतू जीव जंतु एवं पादपों की प्रजातियों की बहुलता जैव क्या कहलाती है, विविधता कहलाती है, ठीक है। उन्नीस सौ बयानवे में रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन में जैव विविधता शब्द का परिभाषित किया गया था, ठीक है। जैव विविधता शब्द सर्वप्रथम प्रयोग वाल्टर जी रोजन द्वारा उन्नीस सौ पिचासी में प्रयुक्त किया गया था, ठीक है।
देखिए जैव विविधता संरक्षण की अगर बात करी जाए तो जैव विविधता संरक्षण आप, आपके जो हैं स्व स्थानीय संरक्षण और बाह्य स्थानीय संरक्षण दो प्रकार से होता है। देखिए स्व स्थानीय संरक्षण की बात करें तो इसमें आपके राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य, जैव मंडल आगार, पवित्र उपवन एवं झीलें, समुद्री आगार आगार एवं दक्षिण संरक्षण सागर, वनस्पति उद्यान, वृक्ष उद्यान, जंतु उद्यान और चिड़ियाघर आते हैं, ठीक है। स्व स्थानीय संरक्षण में देखिए राष्ट्रीय उद्यान की संख्या कितनी है आपकी 106, वन्य जीव अभ्यारण्य आपके पाँच सौ छियासठ हैं और जैव मंडल आगार आपके 18 हैं, ठीक है। अब बात करें बाह्य स्थानीय संरक्षण, तो बाह्य स्थानीय संरक्षण में आपके जीन बैंक, बीज बैंक, निम्न तापीय संरक्षण आते हैं, ठीक है। देखिए अगर बात करी जाए, देखिए भारत में जीव जंतुओं के संरक्षण के प्रयासों को जो वो करा गया है उसकी बात करें तो क्या प्रयास किए गए हैं जीव रक्षण संरक्षण हेतु, तो इसमें आपका पहला देखिए आपका है कस्तूरी मृग परियोजना 1970 आईयूसीएन के सहयोग से शुरू गई थी, ठीक है। गेंडा परियोजना आपकी उन्नीस सौ सतासी में शुरू करी गई थी। हंगुल परियोजना आपकी 1970 में, प्रोजेक्ट टाइगर आपका 1973 में। वर्तमान में आठ राज्यों में कुल तिरपन क्या है आपके टाइगर रिजर्व हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट एलिफेंट आपका उन्नीस सौ बयानवे में, कुल कितने एलिफेंट रिजर्व हैं आपके बत्तीस एलिफेंट रिजर्व हैं, ठीक है। हाथी मेरा साथी अभियान आपका 2011 में, इसका स्वांगर क्या था आपका स्वांगर गंजू था, ठीक है। लाल पांडा परियोजना आपकी उन्नीस सौ छियानवे में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के सहयोग से, ठीक है। हिम तेंदुआ परियोजना आपकी 2009 में, कस्तूरी मृग परियोजना आपकी 1970 में, गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट आपका 2006 में, समुद्री कछुआ प्रोजेक्ट आपका 1999 में भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। गंगा डॉल्फिन, उसके बाद आपका मगरमच्छ संरक्षण प्रोजेक्ट 1974 में शुरू किया गया था, ठीक है। तो भारत में जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए प्रयास करे गए थे, ठीक है। देखिए प्रमुख पर्यावरणीय अधिनियम की अगर बात करें, प्रमुख पर्यावरणीय अधिनियम जो है आपके, देखिए भारतीय वन अधिनियम 1927, ठीक है। एक है आपका वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 1972, ठीक है। उसके बाद है आपका वन्य संरक्षण अधिनियम 1980, ठीक है। एक है आपका वायु प्रदूषण वायु प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम 1981, ठीक है। एक है आपका पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम 1986, ठीक है। और एक होता है आपका जैव विविधता अधिनियम 2002, ठीक है। तो ये क्या है, प्रमुख पर्यावरणीय अधिनियम है, ठीक है। तो आप इनको एक बार नोट कर लें, ठीक है।
देखिए आगे बात करें भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्र जो है आपके, तो हिमालय क्षेत्र है, इसमें चार हैं, हिमालय क्षेत्र, इंडो बर्मा क्षेत्र, सुंडालैंड यानी कि ट्रिनकेट सहित नामकरित द्वीप समूह, ग्रेट निकोबार द्वीप सहित, ठीक है, और पश्चिमी घाट एवं श्रीलंका क्षेत्र, ठीक है। ये क्या है, भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्र है, ठीक है। बात करें रामसर कन्वेंशन, देखिए रामसर कन्वेंशन क्या है, देखिए रामसर कन्वेंशन जो है आपका ये ईरान में अवस्थित नगर है, ठीक है। इसका मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। इसका भारत के 75% स्थल, इसमें क्या है, भारत के 75 स्थल शामिल हैं, ठीक है। आर्द्र भूमियों के संरक्षण से संबंधित है, क्या संबंधित है आपका रामसर कन्वेंशन, आर्द्र भूमियों के संरक्षण से संबंधित है, ठीक है। हस्ताक्षरित कब हुआ था, तो दो फरवरी 1971 को हुआ था। विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है आपका, दो फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। देखिए आगे बात करें भारत में पर्यावरण संरक्षण के लिए चलाए गए प्रमुख आंदोलन, ठीक है। देखिए भारत में पर्यावरण संरक्षण आंदोलन चलाए गए थे, अगर उनकी बात करें, देखिए यहाँ पर हम देखें पहला बिश्नोई आंदोलन, तो बिश्नोई आंदोलन आपका 1731 में नेतृत्व किया था अमृता बिश्नोई ने, ठीक है। उसके बाद बलियापाल आंदोलन, बलियापाल आंदोलन आपका ओडिशा के गांव की भूमि पर मिसाइल के टेस्टिंग को रोकने के लिए किया गया था, ठीक है। शांति घाटी आंदोलन आपका केरल में 1973 में इसको शुरू किया गया था, ठीक है। उसके बाद आपका बात करें चिपको आंदोलन, तो चिपको आंदोलन आपका सत उन्नीस सौ चौहत्तर में उत्तराखंड के रेणी गांव से शुरू किया गया था। आंदोलन के नेतृत्वकर्ता कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा, गौरी देवी तथा चंडी प्रसाद भट्ट थे, ठीक है। उसके बाद आपका बात करें मैत्री मैती आंदोलन, तो ये आपका उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू किया गया था। इसकी शुरुआत कल्याण सिंह रावत ने उत्तराखंड के चमोली से करी थी, ठीक है। उसके बाद आपकी बात करें जंगल बचाओ आंदोलन आपका बिहार से शुरू हुआ था, 1980 के दशक में प्रारंभ हुआ था, ठीक है। नवधान्य आंदोलन आपका 1982 में हुआ था। इसका जो था आपका जैव विविधता संरक्षण एवं जैविक खेती को बढ़ाना देना था, ठीक है। नर्मदा बचाओ आंदोलन आपका उन्नीस सौ नवासी में नेतृत्व करता थे मेधा पाटेकर, बाबा आमटे एवं अरुंधति राय, ठीक है। आपिका आंदोलन आपका उन्नीस सौ तिरासी में कर्नाटक से, इसके नेतृत्वकर्ता थे पांडुरंग हेगड़े, ठीक है। तो ये भारत के प्रमुख पर्यावरण संरक्षण के चलाए गए आंदोलन थे, ठीक है। देखिए बात करें प्रमुख वन्य जीव संस्थान की, देखिए भारत के प्रमुख वन्य जीव संस्थान की अगर बात करी जाए, इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज आपका देहरादून में है, केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान इज्जत नगर बरेली, भारतीय वन्य संरक्षण केंद्र देहरादून, भारतीय प्राणी विज्ञान संरक्षण केंद्र कोलकाता, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल, भारतीय वनस्पति उद्यान कोलकाता, सलीम अली पक्षी उद्यान आपका कोयम्बटूर, ठीक है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान आपका नागपुर में, भारतीय वन्य जीव अनुसंधान संस्थान देहरादून, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नागपुर, भारतीय वन्य जीव संस्थान आपका देहरादून, पारिस्थितिक विज्ञान केंद्र आपका बंगलुरु, भारतीय प्राणी विज्ञान संरक्षण केंद्र कोलकाता, ठीक है। तो ये कुछ आपके जो हैं प्रमुख संस्थान और स्थान हैं, ठीक है। देखिए आगे बात करें यूनेस्को के एमबी प्रोग्राम में शामिल भारत के कितने हैं, बारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं, ठीक है, बारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं, ठीक है। आगरा यूनेस्को के मेन एंड बायोस्फीयर एमबी कार्यान्वयन में शामिल हैं। कौन कौन से हैं आपके? नीलगिरी, मन्नार की खाड़ी, ठीक है, सुंदरबन, नर्मदा नर, नंदा देवी, नोकरेक, पंचमढ़ी, सिमलीपाल, अचानकमार, अमरकंटक, ग्रेट निकोबार, अगस्तमलाई, कंचनजंगा, पन्ना, ठीक है। ये क्या है? भारत के बारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं जो यूनेस्को के एमए प्रोग्राम में शामिल हैं, ठीक है। देखिए आगे बात करें भारत के बायोस्फीयर कितने हैं, तो भारत के कुल बायोस्फीयर जो हैं आपके अठारह हैं, ठीक है। कितने हैं? अठारह हैं। नीलगिरी उन्नीस सौ छियासी में पहला है, उसके बाद आपका नंदा देवी उन्नीस सौ अठासी, मानस उन्नीस सौ नवासी, मन्नार की खाड़ी उन्नीस सौ नवासी, ग्रेट निकोबार उन्नीस सौ नवासी, नोकरेक आपका उन्नीस सौ अठासी, सुंदरबन उन्नीस सौ नवासी, सिमलीपाल उन्नीस सौ चौरानवे, डिब्रूगढ़ खेवा आपका उन्नीस सौ सत्तानवे, सबसे छोटा आपका बायोस्फीयर है, ठीक है। दिहांग देवांग उन्नीस सौ अठासी में, पंचमढ़ी आपका उन्नीस सौ निन्यानवे में, अगस्त मलाई आपका दो हज़ार में एक में, अचन कुमार अमरकंटक आपका दो हज़ार पाँच में बायोस्फीयर रिजर्व घोषित हुआ था, कंचनजंगा दो हज़ार में, कच्छ का रण दो हज़ार आठ सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। शीत मरुस्थल दो हज़ार नौ में, शेषाचलम दो हज़ार दस में, पन्ना आपका दो हज़ार ग्यारह में बायोस्फीयर रिजर्व घोषित हुए हैं, ठीक है। देखिए भारत में टाइगर रिजर्व की अगर बात करें तो भारत में टाइगर रिजर्व की अगर सूची की अगर बात करी जाए तो कहाँ कहाँ है टाइगर रिजर्व? झारखंड में आपका पलामू में है, उत्तर प्रदेश में आपका दुधवा, पीलीभीत, रानीपुर, अमनगढ़ में है, ओडिशा में आपका सिमलीपाल, सतकोसिया में है, असम में आपका मानस, नामेरी, काचीरंगा, ओरांग में है, तमिलनाडु में आपका मदुमलाई, सत्यमंगलम, कराईकुंडमनुथराई, अन्नामलाई, सीवीबुल्लुपुत्तपुर, मेंगामलाई में है, ठीक है। पश्चिम बंगाल में आपका सुंदरबन में है, बिहार वाल्मीकि, मिजोरम दंपा, राजस्थान रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स, रामगढ़ और विषधरी में, ठीक है। छत्तीसगढ़ में आपका इंद्रावती, उदयंती सीता नदी और अचनकमार में है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में आपका नामदफा, पक्के कमलांग में, केरल में आपका पेरियार, पेरुमुकुलम, तेलंगाना में काबल, अमाराबाद, आंध्र प्रदेश में आपका नागार्जुन, श्रीशैलम, मध्य प्रदेश में पन्ना, कान्हा, पेंच, बांध, बांधवगढ़, सतपुड़ा, संजय धुबरी। महाराष्ट्र में आपका मेलघाट, ताडोबा, अंधारी, पेंच, सह्याद्री, नवगांव, नागजीरा, बोर में है, ठीक है। कर्नाटक में आपका बांदीपुर, भद्रा, दांदोली, अंसी, नागरहोल, बिलिगिरी, रंगनाथ मंदिर में है, ठीक है, टाइगर रिजर्व। उत्तराखंड में आपका जा कार्बेट राजाजी टाइगर रिजर्व है, ठीक है। देखिए, हरित गृह प्रभाव एवं जलवायु परिवर्तन की अगर बात करें तो ग्रीन हाउस प्रभाव प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें उस ग्रह उपग्रह के वातावरण ताप को क्या करती हैं, अपेक्षाकृत अधिक बनाने में मदद करती हैं, ठीक है। अब बात करें यहाँ पे जोसेफ फेरियर ने अठारह सौ चौरासी में ग्रीन हाउस या हरित गैसों का कल्पना संकल्पना करी थी। किसने? जोसेफ फेरियर ने 1824 में, ठीक है, ग्रीन हाउस या हरित गैस ग्रहों की संकल्पना करी थी, ठीक है। देखिए, प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों की अगर बात करी जाए, जो प्रमुख ग्रीन हाउस गैसें हैं आपकी, देखिए इसमें क्या होती है, सबसे ज़्यादा आपकी जो है जलवाष्प कितना होता है, साठ प्रतिशत। कार्बन डाइऑक्साइड इसमें होती है आपकी सी ओ टू कितनी होती है, छब्बीस प्रतिशत। मीथेन जिसे बोलते हैं सी एच फोर, ये होती है चार से नौ प्रतिशत। ओजोन ओ थ्री होती है आपकी तीन से सात प्रतिशत। नाइट्रस ऑक्साइड एन टू होती है आपकी एक पॉइंट फाइव प्रतिशत। क्लोरोफ्लोरोकार्बन होती है आपकी सी एफ सी एक पॉइंट चार से जीरो पॉइंट चार प्रतिशत, ठीक है। देखिए, ग्रीन हाउस प्रभाव में वायुमंडलीय गैसें द्वारा अवरक्त विकिरण को अवशोषित कर लिए जाने से वायुमंडल का तापमान बढ़ जाता है, ठीक है। वायुमंडल का ताप क्या होता है, बढ़ जाता है। वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाले देशों में चीन के साथ 28 पहले, संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ 15 प्रतिशत दूसरे स्थान पर, भारत सात प्रतिशत के स्थान सात प्रतिशत तीसरे स्थान पर, रूस पाँच प्रतिशत के साथ चौथे स्थान पर, जापान तीन प्रतिशत के साथ पांचवें स्थान पर है, ठीक है। सर्वाधिक काय में उस सी ओ टू के जो ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाले ये देश हैं, ठीक है। देखिए, भूमंडलीय उष्णता के प्रभाव क्या होते हैं? भूमंडलीय उष्णता के प्रभाव होते हैं, एक तो होता है इसका सकारात्मक प्रभाव, दूसरा होता है नकारात्मक प्रभाव। एक सकारात्मक प्रभाव में क्या होता है, इसमें आपके बादलों में वृद्धि होती है, पौधों द्वारा जल उपयोग क्षमता की वृद्धि होती है, ठीक है, और इसमें अधिक मात्रा में प्रकाश संश्लेषण होता है, ठीक है। इसका नकारात्मक प्रभाव क्या होता है, देखिए फसल उत्पादकता में कमी होती है, ठीक है, जैव विविधता में भी कमी होती है, मौसमी दशाओं में परिवर्तन होता है, बाढ़ आ जाती है, सूखा पड़ जाता है, समुद्र के स्तर में वृद्धि, तटीय प्रदेशों का डूबना, ठीक है, ग्लेशियर का पिघलना, नदियों का जलस्तर बढ़ना, तापमान में वृद्धि, पौधों में रोग की वृद्धि। स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप के अनेक देशों के काफ़ी तट ठीक है, समुद्र में समाहित हो गए हैं, ठीक है, नकारात्मक प्रभाव के कारण। समय से पूर्व आमों में बोर आ जाना, तो क्या है, भूमंडलीय उष्णता के ये नकारात्मक प्रभाव है, ठीक है। देखिए अम्लीय वर्षा कराने वाली गैस जो होती हैं, अम्लीय वर्षा जो कराती हैं वो गैस कौन सी है आपकी, C O two carbon dioxide, S O two sulphur dioxide, N O X nitrogen oxide, N two O nitrous oxide. देखिए अम्लीय वर्षा से प्रभाव क्या होता है, तो इससे प्रभाव क्या पड़ता है हमारे त्वचा के पर फपोले पड़ना, ठीक है, त्वचा पर फपोले पड़ना, ताजमहल के रंग में परिवर्तन आपका एसओ के कारण आया है, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड के कारण ही आया है, ठीक है। जलीय जीव जंतु को नुकसान पहुंचाती है कौन सी आपकी अम्लीय वर्षा। बात करें कृत्रिम वर्षा की, तो कृत्रिम वर्षा में क्या होता है, देखिए इसमें सिल्वर आयोडाइड गर्म वर्षीय बादल बनता है, ठीक है, उससे आपका शुष्क वर्ष ठोस सी ओ टू एल्फिल एलॉइड शीत वर्षीय बादल होते हैं, ठीक है। देखिए ओजोन क्षरण की अगर बात करें तो ओजोन क्षरण यानी कि ओजोन परत की अगर बात की जाए, ओजोन लेयर की, देखिए ओजोन परत भारत के वायुमंडल में समताप मंडल के अंतर्गत प्राकृतिक ओजोन गैस का एक मेखला है जो सूर्य द्वारा उत्सर्जित हानिकारक पराबैंगनी किरणों से रक्षा के लिए कवच का कार्य करती है, ठीक है। आपकी ओजोन परत, ओजोन क्या है, एक प्राकृतिक गैस है जिसका रासायनिक सूत्र क्या आपका ओ थ्री, ठीक है। देखिए ओजोन का अधिकांश भाग 90% आपका समताप मंडल की निचली परत में 15 से 30 किलोमीटर के बीच पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करें क्षोभ मंडल में आपका ओजोन का शेष भाग 10% पाया जाता है। क्षोभ मंडल का ओजोन की वायु को प्रदूषित करता है एवं स्पांग के निर्माण में मदद करता है, इसलिए क्षोभ मंडल का ओजोन हानिकारक माना जाता है, ठीक है। देखिए वायुमंडलीय ओजोन का मापन जो किया जाता है पर डॉब्सन स्पेक्ट्रोमीटर में किया जाता है, ठीक है, डॉब्सन यूनिट में व्यक्त किया जाता है, ठीक है, डॉब्सन, डॉब्सन से स्पेक्ट्रोमीटर से डॉब्सन यूनिट में व्यक्त किया जाता है, ठीक है। एक डॉब्सन यूनिट शुद्ध ओजोन की मोटाई 0.01 मिलीमीटर के बराबर होती है, ठीक है। देखिए ओजोन विघट, विघट, विघटनकारी पदार्थ जो हैं ओजोन के विघटनकारी पदार्थ क्या क्या हैं इसमें आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन C F C S है आपका, हाइड्रोक्लोरोफार्बन आपका H C F C S है, होलोजन्स है आपका, नाइट्रस ऑक्साइड है, ट्राइक्लोरएथिलीन है आपका और हेलोन है, ठीक है। तो इसके ओजोन विघटनकारी ये पदार्थ इसमें होते हैं, ठीक है। ओजोन क्षरण जिम्मेदार पदार्थ क्या है इसमें सबसे मुख्य जो आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी है, ठीक है। सी एफ सी का निर्माण आपका जो होता है क्लोरीन, फ्लोरीन एवं कार्बन से होता है, ठीक है। इसका व्यापारिक नाम क्या है आपका, फेयान इसका व्यापारिक नाम है, ठीक है।
देखिए इसमें आगे अगर बात करी जाए, देखिए सी एफ सी का मुख्य उपयोग काय में होता है, तो इसका होता है आपका रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशन में प्रशीतक के रूप में इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। आग बुझाने वाले कारक के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ओजोन परत संरक्षण के उपाय की अगर बात करें तो उसके उपाय क्या हैं आपके? टोरंटो विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक जी डब्ल्यू कैंट मूर के नेतृत्व में अनुसंधानकर्ता ने वर्ष 2005 में तिब्बत के पठार के ऊपर ओजोन हेलो का पता लगाया था, ठीक है। ओजोन परत भारत के क्षरण हेतु मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को छः सोलह सितंबर उन्नीस सौ सतासी में अपनाया गया था, ठीक है, जो वर्ष उन्नीस सौ नवासी से प्रभावी रूप से क्या कर रहा है, कार्य कर रहा है, ठीक है। 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 16 सितंबर को आपका अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी के तहत विकसित देशों को प्रतिवर्ष 2000 तक सीएफसी का उपयोग एवं उत्पादन पूरी तरह प्रतिबंधित करने को कहा गया था, ठीक है। रवांडा के किगाली में अक्टूबर 2016 में एक सौ सत्तानवे देशों ने हाइड्रोक्लोरोकार्बन एचएफसी श्रेणी के ग्रीन हाउस गैसों को कम करने के लिए एक ऐतिहासिक समझौता किया था, ठीक है। देखिए वर्ष 2000 वर्ष 2100 तक ग्लोबल वार्मिंग में 0.5 डिग्री सेल्सियस तक की कमी करने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। देखिए ओजोन परत क्षरण के प्रभाव क्या हैं, अगर इसकी बात करें, ओजोन परत क्षरण के प्रभाव जो है आपके सूर्य की पराबैंगनी किरणों की सामान्यतः तीन वर्गों में बांटा गया है, ठीक है। आपका यू वी ए ए जो है आपका 315 से 400 एन एम, यू बी आपका जो बी है आपका ये है 280 से 300 एन एम, और सी जो है आपका 100 से 280 एन एम, ठीक है। देखिए यूवी क्या होती है, यूवी विकिरणों से प्रभाव क्या होते हैं, तो ये क्या होती है, जो आपकी यूवी होती है ये वाली, तो ये अत्यंत घातक सन वन होती हैं, ठीक है। इससे आपका मोतियाबिंद भी हो जाता है, त्वचा कैंसर भी हो जाता है, जीन उत्परिवर्तन हो जाता है और आनुवंशिक दोष इससे होने लगते हैं, ठीक है। ओजोन परत सूर्य के उच्च आवृत्ति के पराबैंगनी प्रकाश की तिरानवे से निन्यानवे प्रतिशत मात्रा अवशोषित कर लेती है, ठीक है, जो पृथ्वी पर जीवन के लिए हानिकारक है, ठीक है। तो उसे क्या कर लेती है, ओजोन परत अवशोषित कर लेती है, ठीक है। देखिए पर्यावरण सतत विकास की अगर बात की जाए, पर्यावरण सतत विकास की, तो पर्यावरण पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं का समूह जो हमारे चारों ओर सामूहिक रूप से पर्यावरण कहलाता है, ठीक है। देखिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अनुसार पर्यावरण किसी जीव के चारों तरफ से घिरे भौतिक एवं जैविक दशाओं और उनके साथ अंतःक्रियाओं को सम्मिलित करता है, ठीक है।
देखिए बात करें पर्यावरण की, तो पर्यावरण आपका वायुमंडल, जलमंडल, जीवनमंडल और स्थलमंडल से मिलकर बना होता है, ठीक है। देखिए वायुमंडल की अगर बात करें तो वायुमंडल में आपका क्षोभ मंडल और समताप मंडल, ठीक है। जलमंडल की बात करें तो जलमंडल में आपका हिमनद, झील, नदी, सागर, ठीक है। अब बात करें जीव मंडल की, तो जीव मंडल में आपका पौधे, जंतु आते हैं, ठीक है। बात की जाए स्थल मंडल की, तो स्थल मंडल में आपका मरुस्थल, मैदान, पर्वत आपके स्थल मंडल में आते हैं, ठीक है। देखिए पर्यावरण के संगठक की अगर बात करें, पर्यावरण के संगठक आपके भौतिक या अजैविक और सांस्कृतिक, मतलब भौतिक या अजैविक क्या है आपके स्थल, वायु, जल हैं। पर्यावरण के संगठक और सांस्कृतिक क्या है, मानव द्वारा निर्मित गतिविधियां, ठीक है। जैविक क्या है, जैविक जो संगठक हैं इसके पादप, जंतु तथा सूक्ष्म जीव पर्यावरण के संगठक हैं, ठीक है। बात करें पर्यावरण प्रदूषण की, देखिए पर्यावरण प्रदूषण की अगर बात की जाए तो प्रदूषण भूमि, वायु, जल के भौतिक, रासायनिक अथवा जीव अभिलक्षणों में अनापेक्षित परिवर्तन के फलस्वरूप होता है, ठीक है। वे पदार्थ जिनसे प्रदूषण फैलता है उन्हें प्रदूषक कहलाते हैं। वो क्या कहलाते हैं आपके? प्रदूषक कहलाते हैं, ठीक है। देखिए प्रदूषण के प्रकार की अगर बात करें तो प्रदूषण के प्रकार है आपके भौतिक गुणों के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, पारिस्थितिक तंत्र के आधार पर और पर्यावरणीय भाग के आधार पर। देखिए भौतिकी गुणों के आधार पर अगर बात करी जाए तो इसमें आपका गैसीय प्रदूषण, ठीक है, धूल प्रदूषण, ताप प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण और रेडियो सक्रिय प्रदूषण, ठीक है। बात करें उत्पत्ति के आधार पर तो उत्पत्ति के आधार पर अगर प्राकृतिक और मनोद्भवी प्रदूषण। देखिए प्राकृतिक क्या होता है तो इसमें ज्वालामुखी का फूटना, और मनोद्भवी क्या है आपका, मनुष्य द्वारा औद्योगिक क्षेत्र कृषि से उत्पन्न प्रदूषक, ठीक है, प्रदूषण के कारक हैं, ठीक है। बात करें पारिस्थितिक तंत्र के आधार पर तो पारिस्थितिक तंत्र के आधार पर अगर बात करी जाए तो जैव निम्नीकरण और जैव निम्नकरणीय रहित, ठीक है। ठीक है, जैव निम्नीकरण में क्या होता है, घर का कूड़ा, पशुओं के मलमूत्र, सीवेज आदि, ठीक है। जैव निम्नीकरण रहित की बात करें तो प्लास्टिक, डीडीटी, बेंजीन, हाइड्रोक्लोराइड इसके प्रदूषण के कारक हैं, ठीक है। पर्यावरण के भाग के आधार पर अगर बात करें, पर्यावरण भाग के आधार पर तो इसमें जलीय प्रदूषण, वायु प्रदूषण और आपका भूमि प्रदूषण, ठीक है, ये इसके कारण है, ठीक है। देखिए धारणीय विकास या सतत विकास की अगर बात करी जाए तो धारणीय विकास विकास की वह अवधारणा है जिसके तहत वर्तमान की आवश्यकताओं के साथ साथ भविष्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखा जाता है, ठीक है। देखिए धारणीय विकास की अवधारणा उन्नीस सौ सतासी में World Commission of Environment and Development WCD ने अपनी रिपोर्ट योर कॉमन फ्यूचर में प्रस्तुत की थी, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन में घोषित एजेंडा 21 में समर्थन इसे प्रदान किया गया था, ठीक है। कब? उन्नीस सौ बयानवे में।
एजेंडा 21 की अगर बात करें तो इसमें आपका जैव विविधता सर्वेक्षण और संकटग्रस्त जीवों का संरक्षण था, ठीक है। एजेंडा 21 पूंजी स्थानांतरण को उदार बनाने का पर बल दिया था। एजेंडा 21 में खाद्य, स्वच्छ जल व सुरक्षा के इस पर जोर दिया गया था। विकासशील देशों में गरीबी निवारण व जनसंख्या नियंत्रण पर भी बल दिया गया था, ठीक है। धारणीय या सतत विकास की अवधारणा सर्वप्रथम प्रतिपादक ब्रंटलैंड ने उन्नीस सौ सतासी में करी थी, ठीक है। देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ ने सत्रह सतत विकास लक्ष्यों का निर्धारण किया था, जिन्हें 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है। तो वो कौन से हैं अगर उनकी बात करें तो सत्रह हैं सतत विकास लक्ष्य हैं आपके। इसमें रखा गया था आपका गरीबी समाप्ति, भुखमरी से मुक्ति, स्वास्थ्य और देखिए गरीबी समाप्ति, भुखमरी से मुक्ति, स्वास्थ्य और सुरक्षा, गुणवत्ता में पूर्ण शिक्षा, लैंगिक समानता, जल एवं स्वच्छता, किफायती एवं स्वच्छ ऊर्जा, उत्कृष्टता एवं आर्थिक विकास, उद्योग नवाचार और बुनियादी ढांचे का विकास, ठीक है। असमानताओं में कमी, संवहनीय शहरी और सामाजिक विकास, जिम्मेदारी के साथ उपयोग और संवाद, जलवायु कार्यवाही, जलवायु जीवों की सुरक्षा, जलीय जीवों की सुरक्षा, स्थलीय जीवों की सुरक्षा, शांति, न्याय और शासन संस्थाएं, लक्ष्यों के लिए भागीदारी, ठीक है। तो ये सतत सत्रह लक्ष्य रखे गए थे, ठीक है। देखिए बात करें अगर प्राथमिक प्रदूषक, देखिए प्राथमिक प्रदूषक की अगर बात करी जाए तो प्राथमिक प्रदूषक क्या होते हैं, ये प्रदूषक प्राकृतिक अथवा मानवीय क्रियाकलापों के साथ सीधे वायु में निष्कासित होते हैं, ठीक है। जैसे आपका carbon monoxide, CO two, nitrous oxide, NO, sulphur dioxide, SO, ammonia NH three, carbon dioxide, CO two, कणीय पदार्थ PM, nitrogen dioxide, N two क्या है आपके, ये प्राकृतिक तथा मानवीय क्रियाकलापों के साथ सीधे वायु में निष्कासित होते हैं, ठीक है। ये प्राथमिक प्रदूषक हैं। तो द्वितीयक प्रदूषक की बात करें तो इनका निर्माण विद्युत विद्युत चुंबकीय विकिरणों के प्रभाव के अधीन प्राथमिक प्रदूषकों तथा सामान्य वायुमंडल यौगिकों के बीच रासायनिक अभिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप होता है, ठीक है। जैसे आपका ओजोन ओ थ्री, ओ नाइट्रिक अम्ल H N three, sulphur dioxide S O three, sulphuric अम्ल आपका H two S O four, ठीक है। देखिए वायु प्रदूषण की अगर बात करें तो वायु प्रदूषण क्या होता है, जब मानवीय या प्राकृतिक कारणों से वायुमंडल में उपस्थित गैसों के निश्चित अनुपात में अवांछनीय परिवर्तन हो जाता है तो इसे क्या कहते हैं, वायु प्रदूषण कहते हैं, ठीक है।
पीएम क्या होता है? पार्टिकुलेट मैटर, ठीक है। 10 माइक्रान से बड़े आकार वाले कणों को शुद्ध कणीय पदार्थ या धूल की संज्ञा दी जाती है, ठीक है, जिसे कहते हैं पीएम, पार्टिकुलेट मैटर, ठीक है। फ्लाई एश क्या होता है? देखिए फ्लाई एश ऐसा सूक्ष्म पाउडर होता है जो वायु के साथ काफ़ी दूर तक यात्रा करता है। इसका उत्सर्जन क्या होता है? मुख्यतः कोयला ताप विद्युत घरों से होता है, ठीक है। इसमें सीसा, कोबाल्ट, आर्सेनिक तथा कॉपर जैसे क्या हैं आपके नुकसानदायक पदार्थ होते हैं। इससे श्वसन तंत्र संबंधी रोग होते हैं तथा प्रकाश संश्लेषण को बाधित करते हैं, ठीक है। निम्नलिखित कणिकीय पदार्थ एसपीएम की बात करें तो इसका आकार 0.1 माइक्रोमीटर से 100 माइक्रोमीटर होता है, ठीक है। देखिए 10 माइक्रोमीटर से छोटे आकार के कण पीएम 10 श्वसनशील निलंबित कणीय पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है। 2.5 माइक्रोमीटर से छोटे आकार के कण पीएम 2.5 श्वसन संबंधी बीमारियां पैदा करते हैं, ठीक है। बात करें कार्बन डाई कार्बन मोनोऑक्साइड की, देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ की बात करें तो सभी वायु प्रदूषकों के 50% भाग का प्रतिनिधित्व करती हैं, जिसे दमघोंटू गैस भी कहते हैं, ठीक है। मीथेन सी एच फोर की बात करें तो धान के खेत, कोयले की खदानें एवं घरेलू पशु वातावरण मीथेन उत्सर्जन के मानवीय स्रोत हैं, ठीक है। बेंजीन की अगर बात करें तो बेंजीन से रक्त कैंसर होता है, ठीक है। क्या होता है? बेंजीन से रक्त कैंसर होता है। केडमियम की बात करें तो केडमियम के कण श्वसन विष की तरह कार्य करते हैं। इटाई इटाई रोग इसी के कारण होता है, ठीक है। ये क्या करते हैं? हृदय संबंधी रोग उत्पन्न करते हैं एवं रक्तदाब को बढ़ाते हैं, ठीक है। बात करें राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक की, देखिए राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक की जो शुरुआत करी गई थी आपकी 6 अप्रैल 2015 को राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक ए वायु का शुभारंभ किया गया था, ठीक है। ए क्यू आई में 8 प्रदूषकों को सम्मिलित किया गया था, जिसमें निम्नलिखित धूल कण पी एम दस, सूक्ष्म धूल कण जिनका पी एम थे two point five, nitrogen oxide N O two, ozone O three, carbon monoxide C O, sulphur dioxide S O two, ammonia N H three, lead P B क्या थे, इसमें उनको सम्मिलित किया गया था, ठीक है। वायु गुणवत्ता के सूचकांक छह श्रेणियों में बांटा गया है, ठीक है। क्या श्रेणियों में बांटा गया है? छह श्रेणियों में, ठीक है। वर्ग अच्छा अगर होगा तो जीरो से पचास ए क्यू आई सीमा, ठीक है।
सूचकांक जो उसका राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता का सूचकांक जीरो से पचास, इसका कलर कैसा, कोड कैसा था? हरा। संतोषजनक पचास से इक्यावन है तो इसका रंग होगा आपका कलर कोड हरा। सामान्य प्रदूषित है सौ से दो सौ, सौ, एक सौ एक से दो सौ और इसका रंग गुलाबी, ठीक है। खराब है तो दो सौ एक से तीन सौ, इसका कलर कोड था पीला। अति खराब है तो तीन सौ एक से चार सौ और इसका कलर कोड था लाल। गंभीर है तो चार सौ एक से पाँच सौ और इसका कोड था आपका लाल गहरा, ठीक है, गहरा लाल, ठीक है। बात करें जल प्रदूषण की तो जल प्रदूषण की गुणवत्ता को कम करने के लिए तत्वों को जल प्रदूषक कहते हैं, ठीक है। देखिए सामान्य रूप से जल की गुणवत्ता का निर्धारण जैव ऑक्सीजन मांग बोर्ड, रासायनिक ऑक्सीजन मांग, सीओडी घुली ऑक्सीजन तथा डीओटी पीएच मान के आधार पर किया जाता है, ठीक है। जैविक ऑक्सीजन मांग क्या होती है आपकी? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है, जिसे बोलते हैं बीओडी, ठीक है। देखिए इसमें आपके परीक्षण जल में उपस्थित जैव ऑक्सीकरण कार्बनिक पदार्थ की मात्रा का आकलन करते हैं। पीने के स्वच्छ जल की बीओडी की मात्रा एक पीपीएम से कम होनी चाहिए, ठीक है। सामान्यतः नदियों में बीओडी का स्तर 40 मिलीग्राम प्रति लीटर होना चाहिए, ठीक है। जल प्रदूषण के कारण हैजा, तपेदिक, पीलिया, अतिसार, मियादी ज्वर, पैराटाइफाइड, पेचिश आदि रोग होते हैं, ठीक है। एस्बेस्टस के रेशों से युक्त जल सेवन से क्या होता है आपका? एस्बेस्टोसिस फेफड़े का कैंसर के रूप में नामक रोग हो जाता है, ठीक है। पारायुक्त जल पीने से आपका मिनीमाता रोग होता है। पेयजल में नाइट्रेट की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक रोग तथा कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई रोग होता है, ठीक है। जल में आर्सेनिक की अधिकता से ब्लैक फुट नामक रोग होता है और सीसा युक्त जल पीने से एनीमिया, सिर दर्द एवं मांसपेशियों में कमजोरी का आभास होता है, ठीक है। नाक की संलक्षण क्लोरोफेडा के प्रदूषण से उत्पन्न होती है, ठीक है। देखिए बात करें ध्वनि प्रदूषण की, देखिए ध्वनि प्रदूषण की अगर बात करें तो ध्वनि प्रदूषण उच्च तीव्रता वाली ध्वनि अर्थात शोर के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है। इससे क्या होती है आपकी अशांति, बेचैनी की दशा को ध्वनि प्रदूषण कहते हैं, ठीक है। ध्वनि की तीव्रता आपकी डेसिबल में मापी जाती है। ध्वनि प्रदूषण वाले क्षेत्रों में हरे पौधों को अधिक रोपित किया जाता है, ठीक है, क्योंकि उनमें जो होती है ध्वनि को अवशोषित करने की क्षमता होती है, ठीक है। देखिए 20 डेसिबल ध्वनि पत्तियों की सरसराहट का स्रोत है, 30 डेसिबल फुसफुसाहट, 40 डेसिबल ध्वनि आपकी शांत कमरे की ध्वनि, 60 डेसिबल ध्वनि सामान्य बातचीत, 80 डेसिबल से 80 से पचासी डेसिबल ध्वनि आपकी ट्रकों बसों की आवाज़, 120 डेसिबल जेट इंजन की आवाज़, 150 डेसिबल जेट प्लान लैंडिंग, 180 decibel rocket engine की ध्वनि के स्रोत हैं, ठीक है।
देखिए बात करें प्रमुख स्वैच्छिक पर्यावरण एवं मानवाधिकार संगठन की। देखिए यूनिप का स्थापना आपकी 1972 में, इसका मुख्यालय आपका नैरोबी केन्या में, ठीक है। रेड क्रॉस की स्थापना आपकी अठारह में, इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। ग्रीन पीस की स्थापना आपकी 1971 में, इसका मुख्यालय है आपका ईस्ट एम्स्टर्डम नीदरलैंड में, ठीक है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की स्थापना 1961 में और इसका मुख्यालय लंदन इंग्लैंड में है, ठीक है। W W F world wide fund of nature का जो स्थापना हुई थी 1988 में और इसका मुख्यालय क्रेबिज इंग्लैंड में है। ह्यूमन राइट वॉच की स्थापना 1978 में, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। आईपीसी की स्थापना 1988 में, इसका मुख्यालय आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। ट्रैफिक की स्थापना आपकी 1976 में, इसका मुख्यालय आपका कैम्ब्रिज इंग्लैंड में है। वेंटलैंड इंटरनेशनल की स्थापना 1986 में, इसका मुख्यालय आपका नीदरलैंड में है। फ्रेंड्स ऑफ अर्थ की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में, इसका मुख्यालय आपका एम्स्टर्डम नीदरलैंड में है। आई सी आई you C N की स्थापना जो हुई थी आपकी 1948 में, उसका मुख्यालय ग्लेड स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। देखिए बात करें अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण सम्मेलन और संधियों की। देखिए स्टॉकहोम स्वीडन संधि कब हुई थी आपकी 1972 में। इसके मुख्य तथ्य क्या थे? पर्यावरण को मैग्ना कार्टा कहा जाता है, ठीक है। इस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र यूएन कार्यक्रम यूएनईएफ की स्थापना हुई थी। 5 जून को पर्यावरण दिवस के रूप में मनाने की घोषणा करी गई थी, ठीक है। मॉन्ट्रियल सम्मेलन कनाडा में जो हुआ था, ये हुआ था आपका उन्नीस सौ सतासी में। इसमें जो आपका ओजोन परत के संरक्षण हेतु अंतर्राष्ट्रीय समझौता मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 16 सितंबर को क्या बनाया जाता था आपका ओजोन दिवस, ओजोन दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था, ठीक है। रियो सम्मेलन कहाँ हुआ था? ब्राजील में, जिसे बोलते हैं पृथ्वी सम्मेलन। कब हुआ था? उन्नीस सौ बयानवे में। इसका, इसमें क्या क्या हुआ था? देखिए सतत विकास हेतु एजेंडा 21 स्वीकृत किया गया था, ठीक है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यूनिसेफ की स्थापना करी गई थी, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल पृथ्वी प्लस पाँच सम्मेलन आपका जो हुआ था उन्नीस सौ सत्तानवे में। इसमें क्या क्या हुआ था? ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कटौती करके भूमंडलीय तापमान कम करना, 1990 के स्तर में 5.2% की कटौती करने का निर्णय लिया गया था, ठीक है। जोहान्सबर्ग आपका रियो 10 सम्मेलन और पृथ्वी 10 सम्मेलन, ठीक है, कब हुआ था आपका? 2002 में। इसमें आपके द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन भी इसे कहते हैं, ठीक है। गरीबी उन्मूलन आपका, गरीबी उन्मूलन के विकास, विश्व की एकजुटता कोष की स्थापना पर सहमति बनी, सतत विकास पर इसमें बल दिया गया था, ठीक है।
और बात करें इसमें कनकुन सम्मेलन मैक्सिको में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 2010 में। इसमें आपका 100 अरब डॉलर से हरित जलवायु कोष ग्रीन क्लाइमेट फंड को स्थापित करने का निर्णय लिया गया था, ठीक है। रियो बीस सम्मेलन ब्राजील पृथ्वी पर बीस सम्मेलन, पृथ्वी पर बीस सम्मेलन जिसे बोलते हैं, 2012 में हुआ था। ये इसका इसमें हुआ था आपका द फ्यूचर वी वांट का मसौदा प्रस्तुत किया गया था, ठीक है। जीरो हंगर चैलेंज सभी व्यक्तियों को प्रतिवर्ष आवश्यक खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराना इसमें उद्देश्य रखा गया था, ठीक है। जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन नीदरलैंड में हुआ था 2021 में, ठीक है। इसमें क्या हुआ था आपका अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास नीति IFAD नामक नवीन अम्ब्रेला निधि की स्थापना की गई थी, ठीक है। कब? 2021 में IFAD की स्थापना करी गई थी, ठीक है। बात करें पर्यावरण पुरस्कार की, तो आपका टाइलर पुरस्कार 1973 में प्रदान करने वाली संस्था कौन है? कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय। गोल्डमैन पुरस्कार आपका उन्नीस सौ नवासी में स्थापना वर्ष, गोल्डमैन फाउंडेशन इसको प्रदान करने वाली संस्था है। ग्लोबल 500 पुरस्कार की स्थापना आपकी उन्नीस सौ सत्तासी में और इसको प्रदान करने वाली संस्था यूएनईपी है। गोल्डन पांडा पुरस्कार आपकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में और इसको प्रदान करने वाली संस्था wild life conservation charity Bristol England है। मस्का पुरस्कार आपकी 1986 में इसको प्रदान करने वाली संस्था आपकी यूनिप है। विटली पुरस्कार को स्थापना आपकी उन्नीस सौ चौरानवे में इसको प्रदान करने वाली संस्था W F N Wiley fund for nature है। इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार की स्थापना जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सतासी में और इसको प्रदान करने वाली संस्था भारत सरकार है। इंदिरा प्रियदर्शनी पुरस्कार 1986 में इसको प्रदान करने वाली संस्था पर्यावरण वन मंत्रालय भारत सरकार। राजीव गांधी वन्य वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार पर्यावरण एवं वन मंत्रालय सरकार द्वारा दिया जाता है, ठीक है। तो आज का टॉपिक हमारा यहीं पर समाप्त होता है, पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिकी के तंत्र, ठीक है। तो इससे संबंधित अधिकतर इसमें क्वेश्चन को मैंने कवर किया है, ठीक है, इसमें बन जाएंगे आपके, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर एक बार देखें और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें, ठीक है। फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।